Welcome to Wap Institution, an international brand of software engineering education.
Good morning students, ये vue js का चैप्टर सिक्स है। इससे पहले की video आपको इस प्लेलिस्ट में दिख जाएंगी। पीछे की सारी वीडियो जब पढ़े होंगे तो ही ये video आपको समझ में आएंगी, क्योंकि जो प्रोजेक्ट पे हम काम कर रहे हैं उसी को आगे बढ़ाएंगे इस video में। वैसे रिसेंटली ये video अपलोड किया गया था detect changes of local storage और सेशन स्टोरेज। ये video आपको इस प्लेलिस्ट में दिख जाएंगे, स्पेशल वीडियोज फॉर डेवलपर्स वाले प्लेलिस्ट में। जनरली जब आप ऑथेंटिकेशन बनाते हो लॉगिन सिस्टम, तो यूजर के कंप्यूटर में आप डेटा स्टोर करोगे। अगर उस डेटा को यूजर ने चेंज कर दिया तो उस केस में हमें उसे सिक्योर करने के लिए क्या करना चाहिए, वही चीज़ इस video में बताया गया है, detect changes of local storage और सेशन स्टोरेज में। तो इसे अब तक आपने नहीं देखा तो ज़रूर देखिए। video लाइक कर दीजिए, कुछ पूछना चाहते हैं कमेंट ज़रूर कीजिए। आपने loop पढ़ा था, loop की सहायता से हमने वेबसाइट के मेन्यू को रेडी किया था चैप्टर फाइव में। loop की और भी प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि सिंगल पेज एप्लीकेशन वाला जितना भी लैंग्वेज है, angular, रिएक्ट या vue js, इनमें loop का बहुत महत्व है, बहुत ज़्यादा उपयोग होता है, क्योंकि loop से आपका कई सारा काम आसान हो जाएगा। और अच्छी तरह से समझने के लिए loop को इस video में दो तीन एग्जाम्पल्स को बनाएंगे। पहला एग्जाम्पल है, ये एक table है, इसको हमें loop की सहायता से प्रिपेयर करना है। अब table को loop की सहायता से क्यों प्रिपेयर करेंगे? देखिए, जब आप बड़े सॉफ्टवेयर को बनाओगे तो सॉफ्टवेयर के अंदर आपको इस तरह का एडमिन पैनल वगैरह बनाना होगा। इस एडमिन पैनल में जितने भी रिकॉर्ड्स आप देख रहे हो यहाँ पे, ये सारे रिकॉर्ड्स सर्वर से आते हैं। तो सर्वर से जो रिकॉर्ड हमारे पास आता है व्यू एप्लीकेशन के अंदर या रिएक्ट या angular एप्लीकेशन के अंदर, तो ज़्यादातर loop की सहायता से ही उसको वेब पेज पे प्रीव्यू किया जाता है, क्योंकि हमें पता नहीं होता है कि सर्वर से आखिर कितना डेटा आया। हो सकता है यहाँ जो table में डेटा आपको दिख रहा है अभी चार यूज़र का दिखा, लेकिन सर्वर से आने के बाद हंड्रेड यूजर्स का होगा, टू हंड्रेड यूजर्स का होगा। तो अगर आप loop इस्तेमाल नहीं करोगे तो टू हंड्रेड यूजर का डेटा प्रेजेंट करने के लिए आपको क्या करना होगा, टू हंड्रेड टाइम्स आपको टी डी टैग शुरू करके बंद करना होगा, सबके बीच में डेटा टाइप करना होगा आपको। बस इसी वजह से हम loop पढ़ते हैं, ताकि अगर डेटा का क्वांटिटी कितना भी ज़्यादा हो तो हम एक ही बार में डिफाइन कर सके कि उसमें से कितना डेटा प्रिंट होगा। ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी पढ़ते पढ़ते। तो वैप के नाम से प्रोजेक्ट पे हम काम कर रहे हैं, उसे कंपाइल कर लीजिएगा N P M run serve write करके। जब कंपाइल हो जाएगा तो वैप वाले प्रोजेक्ट के अंदर ऐप डॉट व्यू को ओपन करेंगे। देखिए ऐप डॉट व्यू के अंदर जो कंटेनर है उसमें सिर्फ ये रिटर्न है table loop, जिसकी वजह से ऐसा दिखा आपको। अब table प्रेजेंट करना है हमें।
table टैग को शुरू करके ऐसे बंद करेंगे। बूट स्ट्रैप के शब्दों में table को डिज़ाइन करने के लिए पहला क्लास वैल्यू ऐड कर दीजिएगा table, और अगला क्लास वैल्यू ऐड कर दीजिएगा table हाइफन स्ट्रिप्ड। पहले हमें टी एच को प्रिपेयर करना है, तो टी एच की कोडिंग यहाँ बूट स्ट्रैप के शब्दों में हम टी हेड के अंदर रखेंगे। टी हेड के अंदर टी आर को शुरू करके इस तरह से बंद कीजिए। अब जितना कॉल्यूम होगा उतना टाइम हमें टी एच टैग को क्रिएट करना है। सपोज कीजिए पहला कॉल्यूम है आईडी के नाम से, तो आप ऐसे आईडी के नाम से क्रिएट करोगे, कुछ ऐसा दिखा। लेकिन मैं चाहता हूँ ये loop से क्रिएट हो, आसान होगा अगर आप loop से क्रिएट करोगे तो। देखिए कैसे होगा। ये जो डेटा है इसके अंदर आप अपनी मर्जी से कोई प्रॉपर्टी बनाओ, जैसे मैंने कॉल्यूम के नाम से प्रॉपर्टी बनाया। एरे को असाइन करेंगे, इसमें कॉल्यूम का नाम डिफाइन कर दीजिए, पहला कॉल्यूम आईडी, अगला कॉल्यूम मैं डिफाइन कर देता हूँ नेम, फिर अगला कॉल्यूम डिफाइन कर दीजिए ईमेल, फिर इसके बाद अगला कॉल्यूम डिफाइन कर दीजिए मोबाइल, और इसके बाद लास्ट में कॉल्यूम डिफाइन कर दीजिए एक्शन। अब देखिए कॉल्यूम के नेम का कलेक्शन एक एरे में हो गया, तो ईजिली हम loop चलाकर टी एच को इतना टाइम क्रिएट कर सकते हैं जितना इस एरे में डेटा होगा। जैसे ये वाला टी एच हमें पाँच बार लिखना पड़ेगा अगर पाँच कॉल्यूम चाहिए तो। हमारे पास loop का टेक्निक है तो हम पाँच बार नहीं लिखेंगे, हम टी एच में क्या करेंगे, वी हाइफन फॉर इस डायरेक्टिव का इस्तेमाल करेंगे। अपनी मर्जी से कोई वेरिएबल दीजिए, जैसे मैंने कॉल्यूम के नाम से वेरिएबल डिक्लेयर किया, loop जो चलेगा उसका इंडेक्सिंग नंबर इसमें रिसीव हो जाएगा। ब्रैकेट के बाहर इन कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे और फिर जो आपका प्रॉपर्टी है जिसमें एरे है वो डिफाइन कर दीजिए। तो इस एरे के लिए loop चलेगा, अगर इसमें पाँच डेटा होगा, यानी कि ये पाँच डेटा है, तो इसका मतलब ये T H five times create होगा। और इस कॉल्यूम के अंदर जितना भी डेटा है आपका आईडी, नेम, ईमेल, मोबाइल और एक्शन, ये सारा डेटा आप इसकी सहायता से एक्सेस कर पाओगे। तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ यही नाम देना, आप अपनी मर्जी से कुछ भी दे सकते हो। पहला जो वेरिएबल होगा उसमें डेटा रिसीव होगा, सेकेंड वेरिएबल में आपका इंडेक्सिंग नंबर होगा। अब जब भी आप loop चलाओगे आपको की एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करना होगा और ये T H five time create होने वाला है। हर टी एच में की का वैल्यू अलग अलग होना चाहिए, तो हम इंडेक्स पास कर सकते हैं क्योंकि इंडेक्स का वैल्यू फर्स्ट टाइम जीरो होगा, अगली बार वन होगा, फिर अगली बार टू होगा, तो हर बार यहाँ पे अलग अलग वैल्यू आएगा। अब इस एट्रीब्यूट के पहले हमने कॉलन का सिंबल क्यों दिया? जब भी एट्रीब्यूट में कोई डायनेमिक डेटा हैंडल करेंगे, जैसे ये जो इंडेक्स है वेरिएबल है, डायनेमिकली डेटा आएगा यहाँ पे, तो अगर किसी एट्रीब्यूट का वैल्यू डायनेमिकली आने वाला है तो इसका मतलब उस एट्रीब्यूट के नाम के पहले कॉलन का सिंबल देंगे। नॉर्मली अगर की में कोई स्ट्रिंग होता, जैसे इस तरह से कोई स्ट्रिंग होता, ये तो कोई वेरिएबल नहीं है, तो इसके लिए हम की ऐसे ही लिखेंगे। लेकिन इस एट्रीब्यूट में अगर यहाँ वेरिएबल या कांस्टेंट या प्रॉपर्टी दे रहे हो तो इस एट्रीब्यूट के पहले आप कॉलन का सिंबल ऐसे पास कर दोगे।
अब टी एच के बीच में राइट कर दीजिए जो भी आपको लिखना है। तो देखिए मैंने प्लेस होल्डर का इस्तेमाल किया, जो भी हमें राइट करना है वो किसमें है, कॉल्यूम में। आप इसी कॉल्यूम को प्रिंट कर दो टी एच के बीच में। तो ऐसा करने से ये सब प्रिंट हो जाएगा एक एक करके हर टी एच के अंदर। रन कीजिए, देखिए बन गया कॉल्यूम एक ही बार में। इससे फ़ायदा क्या हुआ, फ्यूचर में जब भी, भी कॉल्यूम की संख्या बढ़ानी या घटानी होंगी आप कहाँ जाओगे, बस ये जो कॉल्यूम वाला आपका प्रॉपर्टी है इसमें आप जाओ एडिटिंग कर लो, या तो आपको रिमूव करना है तो आप रिमूव कर लो, किसी का नाम चेंज करना है तो आप नाम चेंज कर दो। तो आप देख रहे हो कितना काम आसान हो रहा है आपका loop की सहायता से। तो कॉल्यूम हमने डिफाइन कर दिया। अब टी हेड के बाहर निकलिए, टी डी की कोडिंग हम बूट स्ट्रैप के शब्दों में टी बॉडी के अंदर करते हैं। तो टी बॉडी को शुरू करेंगे और ऐसे बंद कर देंगे। टी बॉडी के अंदर टी आर शुरू करके आप ऐसे बंद करो। अब इस टी आर के अंदर उतना टी डी होना चाहिए जितना डेटा होगा आपके पास। जैसे देखिए मैं इसी टी डी को मल्टीपल टाइम्स कॉपी करके ऐसे पेस्ट कर देता हूँ। रन कीजिए, सभी के नीचे वन दिखा, आईडी के नीचे, नेम के नीचे, ईमेल के नीचे। तो क्या समझा आपने, अगर 100 यूजर्स का इंफॉर्मेशन होगा तो ये टी आर की कोडिंग आपको 100 टाइम्स लिखनी होगी। इससे बेटर हम क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन को प्रिपेयर कर लेंगे जेसन फॉर्मेट में और इस टी आर को loop की सहायता से क्रिएट कर लेंगे। तो देखिए ये पहला कॉल्यूम प्रॉपर्टी हमने बनाया। एक प्रॉपर्टी बना लीजिए, जैसे मैंने यूजर के नाम से एक प्रॉपर्टी बनाया, एरे को असाइन कीजिए और देखिए अभी हमारे पास मल्टीपल इंफॉर्मेशन है। ये जो ऊपर वाला कॉल्यूम है इसमें एक ही इंफॉर्मेशन था, मतलब एक प्रकार का एक information, ID, name, email, mobile, action. इसीलिए डायरेक्टली हमने एरे के अंदर स्ट्रिंग पास कर दिया। लेकिन अभी क्या है, हर रो से रिलेटेड आपके पास अलग-अलग इंफॉर्मेशन होगा। इसीलिए पहले रो का इंफॉर्मेशन एरे के अंदर पहले जेसन में, फिर अगले रो का इंफॉर्मेशन एरे के अंदर अगले जेसन में। ओके, तो ये पहला जेसन हो गया। आईडी का वैल्यू आप सेट कर दो वन, नेम का वैल्यू जो भी आप डिफाइन करना चाहते हो डिफाइन कर दो, फिर ईमेल का वैल्यू जो आप देना चाहते हो डिफाइन कर दो, फिर इसके बाद मोबाइल का वैल्यू जो भी आप देना चाहते हो ऐसे डिफाइन कर दो। इसमें एक्शन के लिए डिफाइन नहीं करना है आपको, एक्शन, एक्शन स्पेशल काम के लिए बनाया गया है, वो मैं बताऊंगा आपको। मैं इस एक्शन की बात कर रहा हूँ, यहाँ जो एक्शन है। तो अभी मैंने नेम, ईमेल, मोबाइल और आईडी के लिए प्रिपेयर कर लिया यहाँ पे। तो ये पहले यूजर का इन्फॉर्मेशन था, कॉमा से सेपरेट करके कॉपी पेस्ट कीजिए, फिर अगले यूजर का इन्फॉर्मेशन डिफाइन कर दीजिए यहाँ पे। आईडी का वैल्यू टू, नेम का वैल्यू चेंज कर दीजिए, मेल आईडी चेंज कर दीजिए, फ़ोन नंबर चेंज कर दीजिए। फिर तीसरे यूजर का इन्फॉर्मेशन तीसरे जेसन में ऐसे डिफाइन कर दीजिए, चेंजेस कर दीजिए सब में।
अब क्या करेंगे, इसी यूजर्स के लिए loop चलाएंगे और सभी डेटा को प्रेजेंट कर देंगे। तो नीचे आइए टी बॉडी में, यही टी आर हमें मल्टीपल टाइम्स क्रिएट करना है। सपोज कीजिए चार यूजर का इन्फॉर्मेशन है तो टी आर चार बार क्रिएट होना चाहिए और हर टी आर के अंदर आईडी होगा, नेम होगा, ईमेल होगा, मोबाइल होगा और एक्शन होगा। तो इस टी आर में वी हाइफन फॉर डायरेक्टिव का इस्तेमाल कीजिए, ऐसे डिफाइन कर दीजिए डेटा इंडेक्स, इनका इस्तेमाल करेंगे, ऐसे राइट कर देंगे यूजर। तो यूजर एरे में जितना डेटा होगा उतना टाइम टी आर क्रिएट हो जाएगा। की एट्रीब्यूट का इस्तेमाल कीजिएगा और इसमें डिफाइन कर दीजिएगा इंडेक्स, ताकि सभी टी आर में की का वैल्यू अलग अलग जाए। मैंने यूजर्स के नाम से यहाँ पे प्रॉपर्टी क्रिएट किया है, ये देखिए ज़रा, ये यूजर्स और इसी यूजर्स को यहाँ पास कर देंगे। अभी रन कीजिए, देखिए गौर से थ्री टाइम्स आपका रो क्रिएट हुआ, क्योंकि यूजर्स वाले एरे में तीन अलग अलग जेसन है, लेकिन सब जगह पे वन आया क्योंकि हमने डेटा रीड नहीं किया। अब डेटा रीड करना होगा, तो ये पहला टीडी है आपका, इसमें प्लेस होल्डर का इस्तेमाल कीजिए। डेटा के अंदर से आप आईडी एक्सेस कर लो तो पहले रो का आईडी प्रिंट हो जाएगा। फिर यहाँ पे डेटा के अंदर से नेम एक्सेस कर लीजिए तो नेम प्रिंट होगा। फिर यहाँ पे ईमेल एक्सेस कीजिए, ईमेल प्रिंट हो जाएगा। अगले टीडी में मोबाइल एक्सेस कीजिए, मोबाइल एक्सेस हो जाएगा। और इस टीडी में आपको डिलीट का बटन प्रेजेंट करना है, इसीलिए वन को मिटा दीजिए और मैनुअली यहाँ पे बटन क्रिएट करना होगा आपको। ऐसे बटन टैग को शुरू करेंगे, ऐसे बटन टैग को बंद कर देंगे। क्लास एट्रीब्यूट का इस्तेमाल कीजिए, B T N, B T N hyphen danger, ये क्लास वैल्यू ऐड कर दीजिए और टेक्स्ट राइट कर दीजिए इसके बीच में डिलीट। सेव करके रन करेंगे। देखिए गौर से सब जगह अलग अलग इन्फॉर्मेशन आया और डिलीट का बटन आया। इस table का डेटा और बढ़ाना होगा तो क्या करेंगे, बस हम यहाँ जाएंगे, ये यूजर्स के अंदर तीन इन्फॉर्मेशन हम दे चुके हैं, चौथे यूजर का इन्फॉर्मेशन ऐसे डिफाइन कर देंगे। यूजर का जो आईडी होगा वो यहाँ दे देंगे, जो यूजर का नेम होगा यहाँ दे देंगे, मेल आईडी यहाँ और फ़ोन नंबर यहाँ। वैसे ही अगले यूजर का इन्फॉर्मेशन अगले जेसन में डिफाइन कर देंगे। मुझे डिलीट की फंक्शनैलिटी बनानी है, अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये रो डिलीट होना चाहिए, इस पर क्लिक करेंगे तो ये रो डिलीट होना चाहिए। ऐसा करने के लिए आपको जिस डिलीट के आइकन पे क्लिक होगा उसके रो का इंडेक्सिंग नंबर आपको भेजना होगा आपके फंक्शन में। तो ये है डिलीट का बटन। आप क्लिक इवेंट को ऐसे पास करो। हमारे पास एक फंक्शन होगा डिलीट रो के नाम से, इस फंक्शन को कॉल करेंगे और इंडेक्सिंग नंबर को इस फंक्शन के अंदर भेजेंगे, मतलब इस इंडेक्स नंबर को। अब डिलीट रो वाले फंक्शन का डेफिनेशन कीजिए ज़रा। यहाँ पे मेथड्स के अंदर ऐसे राइट कर देंगे डिलीट रो, इंडेक्स नंबर यहाँ रिसीव हो जाएगा। टेस्टिंग पर्पज़ के लिए अलर्ट का इस्तेमाल कीजिए और इंडेक्स को ऐसे प्रिंट कीजिए। तो अभी क्या होगा, अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो इसी का इंडेक्सिंग नंबर आएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो इसी का इंडेक्सिंग नंबर, इस पर क्लिक करेंगे तो इसी का इंडेक्सिंग नंबर आएगा। अब रो को डिलीट करने के लिए बस आपको इस एरे के अंदर से डेटा डिलीट करना होगा। ये देख रहे हैं यूजर्स एरे, इसके अंदर से डेटा डिलीट करना होगा। सपोज कीजिए अगर आपने पहले वाले डिलीट पे क्लिक किया तो ये जो डेटा है Saurabh E R at the rate Gmail dot com, इसका जो जेसन होगा आपके यूजर्स के अंदर, ये डिलीट करना है आपको। तो ये बड़ा ही आसान है डिलीट करना। डिलीट रो फंक्शन के अंदर दिस की सहायता से यूजर्स वाले को एक्सेस करेंगे, मतलब इस एरे को एक्सेस कर लेंगे और इसके लिए स्प्लाइस मेथड को कॉल करेंगे। किस इंडेक्सिंग नंबर का डेटा डिलीट करना है वो इसमें आ रहा है, वो इसके फर्स्ट आर्ग्यूमेंट में पास करेंगे और इस इंडेक्सिंग नंबर के बाद सेकेंड आर्ग्यूमेंट पास कर देंगे वन। देखिए मैं पहले वाले पे क्लिक करता हूँ, नेम डिफाइंड है सौरभ, इस पे मैंने क्लिक किया, देखिए वो डेटा चला गया। लेकिन नोटिस कीजिए जिस पे हमने क्लिक किया सिर्फ वही रो गया। आप चाहते हो उसके आगे का भी कुछ रो चला जाए तो इस नंबर को बढ़ाएंगे। अगर वन यहाँ दोगे आप तो जिस पे आपने क्लिक किया सिर्फ वो वही रो डिलीट होगा। अगर आप यहाँ पे टू राइट करते हो तो जिस पे आप क्लिक करोगे वो तो डिलीट होगा ही, लेकिन साथ ही साथ उसके आगे का भी डिलीट हो जाएगा। जैसे अभी मैंने टू दिया, अभी अगर आप सेव करके रन करोगे और मैं अगर इस पर क्लिक करूँ तो ये तो डिलीट होगा ही, लेकिन साथ ही साथ इसके आगे का भी एक डिलीट हो जाएगा। जैसे देखिए अभी सौरभ है, मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो सौरभ और गौतम दोनों डिलीट हो गया। यहाँ थ्री देंगे तो इसका मतलब जिस पे क्लिक कर रहे हैं वो तो डिलीट होगा ही, लेकिन उसके आगे का दो रो और डिलीट हो जाएगा। लेकिन हमें सिर्फ वही डिलीट करना है जिस पे हमने क्लिक किया, इसलिए यहाँ पे वन पास करेंगे। मुझे लगता है समझ में आया होगा, video काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा आपके लिए, आगे बहुत काम देगा ये। video लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आप हमारे यहाँ से कोडिंग के फील्ड में कैरियर चाहते हो तो Wap Institute dot com पर विजिट कीजिए। बड़ा ही पॉपुलर क्लास चलता है Wap Institution का, software engineering A to Z चीज़ें आप सीखते हो कोडिंग से रिलेटेड। सिलेबस जरूर देखिए इस कोर्स का, यहाँ पे क्लिक करके। कोई शॉर्ट टर्म कोर्स करना चाहते हैं तो कोर्सेज वाले सेक्शन में आकर आप किसी शॉर्ट टर्म कोर्स को भी चूज़ कर सकते हो। बेहतर जानकारी के लिए हमारे सेल्स टीम को कॉल करें। Wap Institute के video को देखने के लिए और Wap Institute dot com पर विजिट करने के लिए आपका धन्यवाद।